हेलो दोस्तों मैं हूँ देवराज और मैं आप से भी को स्वगत करता हूँ आपने चैनल टेकीदे पे और मैं आज इस वीडियो पे डालने वाला हूँ Samsung A50 और Realme 3 Pro के camera comparison Samsung A50 25MP f1.7, 5MP secondary camera and 8MP wide-angle lens camera के साथ है और Realme 3 Pro 16MP plus 5MP f1.7 camera के साथ आते है और दोनों फोन के सामने 25MP का front camera है और आपके स्क्रीन पे आप देख सकते हैं कि दोनों फोन का specification comparison आप देख सकते हैं आपके स्क्रीन के ऊपर की parallel दो वीडियो चल रहा है लेक्ट वाला जो वीडियो है वो Samsung A50 से लिया गया है और राइट वाला जो वीडियो है वो Realme 3 Pro से लिया गया है Realme 3 Pro का पिक्चर क्वालिटी है वो natural color देता है और warmth दे रहा है लेकिन यहाँ पे Samsung A50 का color बहुत ही white-ish है और cool है लेकिन color production उतना अच्छा है नहीं आप उपर sky का देखिए Realme 3 Pro से natural view आ रहा है लेकिन Samsung A50 से natural view नहीं आ रहा है और leaves का भी देखिए detailing भी देखिए वो भी Realme 3 Pro का अच्छा है लेकिन Samsung A50 का अच्छा नहीं है आप इधर वीडियो से देख पा रहा है है दोस्तों यह वीडियो Samsung A50 से ले जा रहा है और जो आवाज आ रहा है वो इसी खाई माइक से आ रहा है और आप देख सकते हैं कि यह वीडियो कैसा है और stable है कि नहीं यह व्लोगिंग कर सकते हैं कि नहीं कर सकते लाइट तो अच्छा दिख रहा है यहां पर और पिक्चर क्लारिटी भी अच्छा है और तो stable भी दिख रहा है मुझे तो आप कॉमेंट सेक्शन पर जरूर पताएगा कि यह वीडियो आपको कैसा लागा दोस्तों यह वीडियो रियल्मी 3 प्रो से ले जा रहा है और आप देख सकते हैं कि वीडियो क्वालिटी कैसा है वीडियो तो stable है मेरे पिछले वीडियो में अपने देखा था और यहां पर सैमसंग की तरह लाइट अच्छा है और यहां पर थोड़ा आर्टिफिशल लग आपको यह वीडियो कैसा लगा वह जरूर बताईगा कॉमेंट सेक्षन पर अभी आपके सामने दोनों फोन से खिचे गए पीक है इस कंपरिजन में अन्दा लेफ्ट समसंग ए 50 से लिया गया है और राइट पर रियल्मी 3 प्रो से लिया गया है और आप देख सकते हैं कि र आप मोर कूल पिक्चर क्वालिटी है इसमें और इस पर आप देख सकते हैं कि सम चीज देख रहा है लेकिन यहां पर रियल्मी 3 प्रो ने रोज का थोड़ा ओवर सेचुरेटर को थोड़ा ओवर सेचुरेटर बना दिया है बात ए 50 की हो तो कलर नैचरल आया है लेकिन ब्ल भूमेटर बुद रियल्मी 3 प्रोने ने नेचर्ण कर्ल सकता है यहां लेकिन ड्यल्मी 3 प्रोने ब्लु प्रोने म। Install dobr ट्या है लेकिन और आय। Pan रियल्मी 3 प्रोने रोशाइब का दो जो लेंस है उसी के लिए और ये नेच्वल Buket effect दे रहा है यहाँ पर A50 ने कमल ने कमल कर दिया है नेच्वल कलर प्रोडूइस किया है और बेहतर पीक भी प्रोडूइस किया है यहाँ पर दौस्तो फीच से सैमसंग ने ब्लूई स्टेंज निकल दिया है और कलर थोड़ा फ अच्छा किया है बाकी आप के उपर है आप कॉमेंट सेक्शन पर मुझे बताइए कि आपको कौन सा पसंद आया है इस वाल पिक में से यहां पर देखिए रियल में 3 प्रो ने नैच्छरल पिक लाया है स्कीन टोन डीटेलिंग सब कुछ बैलेंस्ट है लेकिन सैमसंग A50 में आप ब्यूटी मोड आफ कर दीजिए फिर भी आपका स्किन टोन हुआइट हो जाएगा जैसे कि इस पिक्चर में हुआ है अब देख सकते और देखिए वो अफेक्ट बैक्ग्राउंड डेटेलिंग में भी होता है रियल में 3 प्रो का बैक्ग्राउंड देखिए और सै एक फिफ्टी ने फेयर कर दिया है एस इजिए इट अफिक्स प्राइर राइट पिक पर देखिए रियल मी ने बहुत अच्छा पीग लाया है बैक्ग्राउंड देखिए नैच्रल भुक एफिक्टे रहा है और स्कीन टोन भी जो है नैच्रल दे रहा है संसंग का ये फॉ मोटों की बात करें तो Realme 3 Pro अच्छा है अभी पोर्ट्रेट मोड में देखिए human object पर कैसा focus लेता है दोनों डिवाइस और आप यहां notice करेंगे again skin tone looks artificial in Samsung A50 but it looks natural in Realme 3 Pro as usual यह वाला normal mode पर लिया गया है और आप result खूर्दी समझ सकते कि पिछले जो comparison में मैं बताया है वही यहां पर दिख रहा है वही सेम चीज हर picture में produce कर रहा है Samsung A50 यह pic artificial lighting condition में लिया गया है तो difference आप तो देखी सकते हैं और जो आपको कौन सा पसंद आया है वह मुझे comment section पर नीचे बताईए पिक artificial lighting condition में लिया गया है front cam से और आप differences बहुत ही noticeable है अब यहां पर देखिए artificial lighting condition में Samsung A50 का picture अच्छा है Realme 3 Pro से क्योंकि Realme 3 Pro का picture थोड़ा white-ish है लेकिन Samsung A50 ने warm picture प्रोड़ीस किया है जो कि अच्छा है और skin tone भी अच्छा निकला है यहां पर तो दोस्तों मेरे से दोनों phone ने बहुत अच्छा ही किया है यहां पर Samsung का एक plus point है कि wide angle lens है पर अगर detailing and accuracy की बात करेंगे तो Realme 3 Pro ने बहुत ही अच्छा किया है तो दोस्तों अगर वीडियो आपको पसंद है तो like जरूर करना और subscribe किजिए मेरे चैनल को ताकि आप लोगो मेरे upcoming वीडियो को miss ना करें और यह वीडियो देखने के लिए बहुत ही दंदेवाद और मैं आशा करता हूँ कि मेरे अकल